Good morning students, welcome to my channel Dreams Make Real. My name is Deepali and today I am going to discuss with all of you 9th class English worksheet, worksheet number 49. The date of this worksheet is 3rd November 2020. बच्चों सबसे पहले जो हम इस वर्कशीट में सबसे पहले नाम और यहाँ पर अपनी क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। उसके बाद आज की जो हमारी वर्कशीट है वो लेजेंड ऑफ नॉर्थ लैंड एक बैलेड है। बैलेड होता है हमारा एक लॉन्ग सॉन्ग और poem that tells a story. It means a story in the form of a poem. एक स्टोरी होती है जो पोएम की फॉर्म में होती है और स्टेंजाज में होती है, उसको हम क्या कहते हैं, बैलेड कहते हैं। Ballad is a some song narrating a story in short stanza. Short stanzas में मैंने आपको जैसे पहले ही बताया है कि सॉन्ग या फिर पोएम होती है जो कि स्टोरी को क्या करती है, डिफाइन करती है। They are a part of folk culture और popular culture and are passed और orally from one generation to the next. और ये जो है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक पास आउट होती रहती है। किस किस चीज़ के बारे में, कल्चर होती है, जो हमारे पॉपुलर कल्चर होते हैं उसको जब हम एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी यानी कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन जनरेशन तक पास आउट करते रहते हैं बैलेड को। This poem narrates the legend of an old lady who angers Saint Peter because of her greed. ये जो स्टोरी है ये सुनाती है, नैरेट का मतलब होता है सुनाती है लीजेंड को यानी कि पुरानी कथा को। लीजेंड होता है एक पुरानी कथा that may be true और नॉट, जो कि ट्रू हो भी सकती है, सच भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो ये लीजेंड हमारी एक ओल्ड लेडी पर है जो कि गुस्सा आ जाता है जिसको सेंट पीटर पर एंगर हो जाती है, नाराज हो जाती है सेंट पीटर से बिकॉज ऑफ हर ग्रीड। क्यों? क्योंकि अपने लालच के कारण। ग्रीड, ग्रीड का मतलब होता है लालच। सो लेट्स रीड इट, इसलिए हमें ये पढ़ते हैं और इसके बाद हमें कुछ क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं, उन क्वेश्चन आंसर को हम सॉल्व करेंगे। तो बच्चों इस पोएम को हम डिक्टो वर्ड टू वर्ड ना पढ़कर मैंने आपके लिए एक छोटी सी समरी तैयार की है जिससे आपको ये जो legend of the north land है ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, फिर आप उसके क्वेश्चन आंसर इजीली कर पाओगे। तो हम इसके पहले समरी देख लेते हैं। देखो बच्चों, मैंने पूरी पोएम का जो सार है वो इस समरी में डाल दिया है। The poem is a legend about an old lady who Saint Peter पर गुस्सा होता है उसको, क्योंकि वो उसको बहुत लालच होता है। वो लालच के कारण वो क्या करती है, अपना केक का एक छोटा सा टुकड़ा भी सेंट पीटर को, जो कि बहुत ही हंग्री और टायर्ड होते हैं, उनको दे नहीं पाती। The story goes on like this. तो स्टोरी इसी तरह से आगे बढ़ती है। One day Saint Peter was preaching around the world and reached the door of a cottage where this woman lived. एक दिन सेंट पीटर प्रीचिंग मतलब उपदेश देना, तो उपदेश देने के लिए घूम रहे थे संसार में, और फिर वो एक आ, किसके दरवाजे पर पहुंचे, एक कुटिया में पहुँचे, कुटिया का दरवाज़ा उन्होंने खटखटाया जहाँ पर ये लेडी रह रही थी। शी वॉज मेकिंग केक्स, जो केक बना रही थी और बेक कर रही थी उनको भट्टी पर। हियर्थ का मतलब होता है बच्चों भट्टी, केक बनाने की जो भट्टी होती है उसको हम हियर्थ बोलते हैं। Saint Peter was fainting with hunger, भूख के मारे वो मूर्छित होकर मतलब बेहोश होने वाले थे। She asked the lady to give him a piece of cake, तो उन्होंने इस लेडी से कहा कि वो एक पीस का टुकड़ा उन्हें दे दे। The cake that she was baking then appear to be too big, जो लेडी थी उसको जो केक बना रही थी उसे वो केक बहुत ही बड़ा लगा कि ये देने के लिए बहुत बड़ा केक है। So she did not give him, तो इसने इसलिए उस लेडी ने, उस ग्रीडी लेडी ने उस सेंट पीटर को केक दे नहीं दिया। एंड then instead, और इसके बजाय she baked another small one, उसने कुछ छोटा केक बनाना चाहा। That also appear to be big so she did not give him that also. तो जब वो केक बन गया और वो देने लगी तो उसको वह दूसरा केक जो उसने छोटा केक बनाया था वो भी उसको बड़ा लगा, इसलिए वो दूसरा वाला केक भी उसको नहीं दे सकी। The second time she baked, फिर दूसरी बार उसने केक बनाया। Yet another small cake but found it too big to give away. हालांकि वो बहुत ही स्मॉल केक था लेकिन of dough and roll it flat, उसने क्या किया, उसे बिल्कुल फ्लैट कर दिया डो को और बहुत ही छोटा लिटिल सा केक बनाया। She had it as thin as a wafer, और उसने उसे इतना पतला बनाया जैसे कि वेफर होती है, बिल्कुल बारीक। आपने देखा होगा जो बारीक बारीक बिल्कुल वेफर होती है, उसने केक के बदले वेफर बना दिया उसको। But was unable to part with that also, लेकिन वो उसे भी देने में असमर्थ थी। अनेबल का मतलब होता है असमर्थ थी। This angered Saint Peter a lot, इस पर सेंट पीटर को बहुत ही गुस्सा आ गया। ए लोट का मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। He said that she was not fit to live in human form, तो उन्होंने कहा कि वो योग्य नहीं है रहने के लिए ह्यूमन फॉर्म में। कौन? Greedy lady. And enjoy food and warmth, और फूड को मतलब ये नहीं है कि वो ह्यूमन फॉर्म में रहे और फूड को एंजॉय करे। तो उन्हें गुस्सा आ गया, इसलिए उन्होंने उसको कर्स, कर्स का मतलब अभिशाप दिया और उसको एक वुड पैकर, वुड पैकर होता है बच्चों एक कट फोड़वा, एक बर्ड की तरह होता है, उसमें उसने उसको ओल्ड लेडी को, ग्रीडी लेडी को ट्रांसफॉर्म कर दिया, बदल दिया। Who had to bore in hard dry wood to get its scanty food. Scanty का मतलब होता है बहुत ही अल्प मात्रा में, जिसको जो क्या करना पड़ता है, ड्राई और हार्ड, कठोर और सूखी लकड़ियों को बोर करना पड़ता है अपना थोड़ा सा भोजन पाने के लिए भी। मतलब अब उसे जो ग्रीडी लेडी थी जब वो एक वुड पैकर में बदल गई तो अब उसे अपना भोजन पाने के लिए बहुत ही ज़्यादा क्या करना पड़ता है, सूखी और कठोर लकड़ी को बोर करना पड़ता है। She can be seen in the trees all day, अब वो पूरा दिन पेड़ पर देखी जा सकती है अपना फूड बोर करने के लिए। तो बच्चों इसके जो कुछ क्वेश्चन आंसर हैं वो भी मैंने आपको लिख दिए हैं, चलिए देख लेते हैं। What do you think about the climate of Northland, which lines in the poem tells us about it?
Cold, is very cold. It is a country, यहाँ पर बच्चों थोड़ा मिस हो गया था। It is a country where days are short and nights are long. यह वो देश है जहाँ पर डेज जो दिन होते हैं छोटे हैं और रातें जो हैं लंबी है, और यहाँ का वेदर क्या है, बहुत ही ज़्यादा कोल्ड है। Why did Saint Peter go to the cottage and who did he meet there? Saint Peter जो है कॉटेज में क्यों जाते हैं और वहाँ पर वो किससे मिलते हैं? आंसर आ जाएगा आपको, Saint Peter was very hungry थे, टायर्ड थे और फेंट होने वाले थे। So he went to the cottage of old lady in search of food. भोजन की तलाश में वो जो है बूढ़ी लेडी की कॉटेज में जाते हैं। तो दो क्वेश्चन बच्चों आपके समझ में आ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। What did the old lady do? बूढ़ी औरत ने क्या किया था? Saint Peter was very hungry, बहुत ही ज़्यादा भूखे थे। He went the cottage of old lady and old lady, तो वो कॉटेज में गए थे ओल्ड लेडी के, एंड बैग्ड, बैग का मतलब होता है उन्होंने भीख में मांगा था उससे एक छोटा सा टुकड़ा केक का। The lady behaved miserly, लेकिन जो लेडी थी उसने बहुत ही कंजूसी के साथ बिहेव किया and kept decreasing the size of the cake, और उसने केक का साइज छोटा और छोटा करती चली गई। At last he did not give him anything to eat, और अंत में वो उसे कुछ भी नहीं दे पाए खाने के लिए सेंट पीटर को। तभी तो सेंट पीटर ने उसे कर्स किया था, अभिशाप दिया था। तो चौथे नंबर का क्वेश्चन भी हम लोग देख लेते हैं। A legend is a traditional story है। Why is this poem called a legend? क्यों कहा गया है इस पोएम को लेजेंड? बच्चों मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, लेजेंड एक ओल्ड स्टोरी होती है जो क्या पास्ट से चली आ रही होती है and which may be true और नॉट, और हो सकता है कि ये स्टोरी ट्रू भी हो, काल्पनिक भी हो, मतलब रियल हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है one to the another generation में। तो देख लेते हैं इसका answer. It is a popular a listened, it is a popular story from the past. ये बच्चों थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पर। It is a popular story from the past which may be true और नॉट, जो सच हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, तभी इसको लेजेंड कहा जाता है। Poem is a legend because the title of the poem itself indicate, क्योंकि जो टाइटल है इस पोएम का वो खुद दिखाता है कि ये एक लेजेंड है Northland का। और Northland का क्यों कहा गया है? क्योंकि एस्टिमेट लगाया गया है कि ये नॉर्थ पोल की जो है कहानी है, इसलिए इसको नॉर्थ पोल का, Northland का लेजेंड बताया गया है। The theme of the poem is supernatural. तो इसके आगे बच्चों हम क्वेश्चन में देख लेते हैं, ई में हमें क्या दिया है। There are many pairs of rhyming words. Rhyming words होते हैं तकबंदुक मतलब जिनमें लय मिलती है। पोयम में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जैसे few, through, snow, close, true. तो फाइंड मोर द पोयम, कुछ और वर्ड्स हमें इसमें से ढूँढने हैं। देखो बच्चों, मैं आपको बता देती हूँ कि राइमिंग क्या होता है। राइमिंग वर्ड्स हमारे होते हैं जैसे कि विंटर, रिएंडर, स्नो, स्टोरी, इस तरह से मिलते जुलते वर्ड होते हैं। अर्थ, अर्थ, तो राइमिंग मिल रही है बच्चों यहाँ पर हमारी अर्थ, अर्थ, डन, वन। इसी तरह से और भी हैं, देखो myself, self, faint, saint, last में लय मिल रही है ना, तो इनको हम राइमिंग वर्ड्स बोलते हैं। वर्ड्स हैं, इसमें राइमिंग मिल रही है, तो इस तरह से मैंने आपको बता दिया है राइमिंग क्या होती है। मैंने कुछ वर्ड्स लिख दिए हैं, जैसे आपको पता भी है छोटे बच्चे बोलते हैं मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, लास्ट में लय मिल रही है, रानी है, पानी है, तो इस तरह के जो लास्ट में आने वाले वर्ड्स जिनकी लय मिलती है उनको राइमिंग वर्ड्स बोला जाता है। देखो बच्चों, मैंने लिख दिए हैं कुछ वर्ड्स। अर्थ, अर्थ, अर्थ का मतलब मैंने बताया था आपको भट्टी, done, one, flat, that, faint, saint, lay away, word, bird, सबकी जो है राइमिंग मिल रही है, तो इनको हम राइमिंग वर्ड्स इस तरह से बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। What punishment did the old lady receive? Old lady को क्या पनिशमेंट मिला था? सेंट पीटर को जब गुस्सा आ गया था तो उन्होंने उसको ट्रांसफॉर्म किस में कर दिया था? वुड पैकर में कर दिया था, एक कठफोड़वे में कर दिया था। Saint Peter cursed her and made her woodpecker. The woodpecker bores, B O R E S, bores the hard and hard and dry, D R Y, dry wood to get its food. बच्चों यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लिख लेना the woodpecker bores the hard and dry wood to get its food. तो इस तरह से आप अपना आंसर फाइव ठीक कर लोगे। The woodpecker bores the hard and dry wood, dry के बाद बच्चों हमारा वुड आएगा, dry wood, W double O D wood, wood का मतलब लकड़ी, टू गेट इट्स फूड, अपना भोजन पाने के लिए, आई टी एस इट्स आ जाएगा, इट्स फूड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। F, which of the following is synonym of part in the poem. एक सिनोनियम होता है हमारा पर्यायवाची शब्द, मतलब समानार्थक शब्द पार्ट का क्या है इस पोएम में।
और elder person in the family और कम्युनिटी मेंबर्स। अपने फैमिली मेंबर्स से या बड़े आदमियों से आपको बातें करनी है, यदि पॉसिबल हो सके find out about legend in your language और कल्चर। और इसी तरह की कुछ कल्चर के, सभ्यता के और कल्चर के बारे में आपको लेजेंड के बारे में उनसे बातें करनी है और अपने फ्रेंड्स और टीचर के साथ फिर शेयर करनी है। लेकिन जब आप शेयर करो तो याद रखना है आपको वियर करना है, मास्क पहनना है और डिस्टेंस मेंटेन करके रखनी है जब आप उनसे बातें करेंगे। किन से? अपने फैमिली मेम्बर या किसी ओल्ड पर्सन से, किसी लेजेंड के बारे में, तो आप उनसे सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखोगे, मास्क पहनोगे और उसके बाद आप फिर जो है अपने फ्रेंड्स और टीचर के साथ फ़ोन पर डिस्कस करोगे। तो बच्चों इस तरह से आज के आपके क्वेश्चंस जो हैं कंप्लीट हो जाते हैं। मैंने पहले आपको समरी समझा दी है, उसके बाद आपको क्वेश्चन आंसर समझा दिए हैं। आप अपना आराम से ये सारा काम कॉपी में कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वर्कशीट बच्चों अच्छी लग रही है तो उसको लाइक करिए, कमेंट करिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.